आज तक तुमने जो भी बोला वो मैंने हमेशा सुना है।
डैड, एक एक मिनट इंपॉर्टेंट है, प्लीज मुझे मत रोकिए।
अरे अरे ये तुम क्या कर रहे हो?
डैड इसके सर में गहरी चोट लगी है, बहुत खून बह रहा है, हमें डॉक्टर को बुलाना पड़ेगा। डैड,
तुम्हारी लापरवाही की तो कद्र करनी होगी। उसे लगी है तो उसे घर छोड़ के आओ ना। उसके घर वालों को जो करना है वो करेंगे। जरूरत हुई तो 5-10 हजार रुपए हाथ में रख देना। But I want her out right now.
मैं बहुत कुछ बोल सकता हूं, लेकिन अभी यह समय नहीं है, और आपके जितना अमानुष नहीं हूं मैं। और जब तक डॉक्टर साहब नहीं आते हैं ना, तब तक ये यहीं पर रुकेगी। मैं डॉक्टर को फोन कर रहा हूं। हेलो डॉक्टर, डॉक्टर मैं shaunak बात कर रहा हूं। या राइट, shaunak देशमुख। डॉक्टर एक इमरजेंसी है, प्लीज आप मेरे घर पे आ सकते हैं? Thank you so much doctor, thank you so much.
कर ली ना अपने दिल की, बुला लिया ना डॉक्टर को। अब जो अड़ोस पड़ोस के लोग हैं उन्हें भी बुला लो, उन्हें भी पता चलने दो ना। सबको पता चलने दो कि हर्षवर्धन देशमुख के घर के बाहर एक लड़की बेहोश पड़ी थी और उनका लड़का उसे उठा के अपने घर में ले आया।
देशमुखों में से किसी ने तो मदद की, इसलिए लोग कम से कम अभी तो हमें अच्छा कह सकते हैं।
ए, ये तुम्हारा किताबी ज्ञान अमेरिका में चलेगा, यहां पर नहीं। यहां पर लोगों के सवालों का जवाब देना मुश्किल हो जाता है कि ये लड़की देशमुख के दरवाजे पर आखिर आई कैसे, ये अंदर आ रही थी या बाहर जा रही थी, ये अपने आप गिर गई, ऐसे धक्का दिया गया। ऐसे सारे सवालों के जवाब सिर्फ मुझे ही देने पड़ेंगे। कुछ समझे तुम? तुम्हें जो करना था वो तो कर लिया ना।
आपकी मानसिकता कितनी गलत है ये जब आपको पता चलेगा ना, तब आप बहुत पछताएंगे डैड। उसकी जान आपके लिए तो बहुत छोटी होगी, लेकिन मेरे लिए हर इंसान की जान बहुत मायने रखती है। फिर वो कोई अमीर इंसान हो या फिर गरीब इंसान, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता।
अरे ये ऐसे यहाँ क्यों सो रही है? अरे किसने यहाँ सुलाया है? अरे shaunak, तुझे शर्म नहीं आती है क्या?
आप दोनों ने यह बात तय कर ली है कि सामने वाले की बात सुननी ही नहीं है। बेहोश है यह बेचारी, इसे चोट लगी है, ये आप देख नहीं पा रहे हो।
अरे बाप रे, पर ये सब हुआ कैसे?
इसकी गलती थी इसलिए मैंने इसे डांटा था, पर ये ऐसा कुछ कर लेगी ये नहीं पता था मुझे।
क्या मतलब? तुमने उसे क्या बोला? अरे तुम इस बात को क्यों नहीं समझ रही हो कि हमें अपने घर की इज्जत को बचा कर रखना है? कुछ भी उल्टी सीधी हरकतें करते रहोगे और फिर उसे मुझे संभालना पड़ेगा। I want to know everything. जो भी हुआ मुझे सब कुछ सच सच बताओ। बताओ क्या हुआ था?
सुमन दीदी, क्या हुआ, तू सोई नहीं अभी तक? आज सभी नाइट ड्यूटी पर हैं क्या? नहीं दीदी, नींद तो बहुत आ रही है, पर ये विट्ठल सोने नहीं दे रहे। तो क्या वो अभी तक जाग रहा है? नहीं नहीं, वो तो फर्स्ट क्लास सो रहे हैं और इतनी जोर से खर्राटे मार रहे हैं, मुझे नींद ही नहीं आ रही। दीदी तुम क्यों नहीं सोई अभी तक? manju दीदी भी खर्राटे मार रही हैं क्या? अरे उसे तो खर्राटे मारने के लिए सोना पड़ेगा। हमेशा कुछ ना कुछ सोचती रहती है। सोचती है? क्या सोचती है? अब क्या सोचती है मुझे पता है क्या? कुछ तो दिमाग में उसके चलता है, जो भी मन में आएगा वो बोल देती है। इस लड़की का कुछ समझ नहीं आता। सारी दुनिया में सब लोग एक जैसे होते हैं क्या? ऐसा कहीं देखा है तूने?
साहब लोग अलग होते हैं, नौकर लोग अलग होते हैं। हम जैसे लोग क्या उनकी बराबरी कर सकते हैं? पर यह बात उसे लाख बार समझाओ, उसे समझ नहीं आती। बहुत जिद्दी और गर्म दिमाग की है। आज की दुनिया में ऐसा रहकर चलता है क्या? नहीं, लेकिन manju दीदी बहुत अच्छी हैं, मन से एकदम क्लीन। अरे पर ये दुनिया क्लीन नहीं है ना। मीठी मीठी बातें करके खुद का फायदा कर लेते हैं, और एक बार उनका फायदा हो गया तो पूछे भी ना उसे। संसार का यही नियम है गुड्डी। और उसके बाद तुम कितना भी रो, पैर पटको, पर कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई पूछने भी नहीं आएगा। एक बार इज्जत चली गई ना तो फिर बहुत मुश्किल होती है। दीदी तुम क्या कह रही हो? manju दीदी का किसी से चक्कर चल रहा है क्या? कुछ भी मत बोल तू। मैंने ऐसा कब बोला कि उसका चक्कर चल रहा है? तुम ही तो बोल रही थी इज्जत गई तो वापस नहीं आएगी। मेरी बात सुन गुड्डी, मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा। अगर तूने कुछ सुना भी है तो ये सब अपने दिमाग से निकाल दे। कहाँ गई होगी ये लड़की क्या पता। मुझे तो बहुत चिंता हो रही है इसकी। वो ठीक है कि नहीं क्या पता।
अरे पर मैंने उसे सही बात के लिए डांटा। आधी रात को गेट के ऊपर से छलांग मार के अंदर आ रही थी।
अरे अपने बंगले में ये सब कर रही थी ये?
आप दोनों इतने ओवर रिएक्ट क्यों हो रहे हो? इसने गलत ऐसा कुछ भी नहीं किया है। नाइट कॉलेज में जाकर एजुकेशन पूरा कर रही थी ये।
वाह, मतलब इसे सब कुछ पता है। तेरी तो। अच्छा, क्या तुम्हारी सोच थी ये?
तो फिर क्या गलत क्या सही?
shaunak, तुम्हें ये सारी बातें पता थी तब भी तुमने हमें ये नहीं बताया?
चर्चा करने में कोई मतलब नहीं है। और सच बात बताऊं तो मैंने ना ही कुछ छुपाया है और बताया भी नहीं है।
हाँ मतलब मैंने बताया नहीं, इतना ही ना।
shaunak, अरे ये कोई एक्सप्लेनेशन है क्या? अरे तुम्हें पता होते हुए भी तुमने हमें क्यों नहीं बताया?
नमस्कार देशमुख साहब।
नमस्कार।
डॉक्टर, पेशेंट यहां है, प्लीज।
जख्म गहरा है और खून भी बहुत निकला है।
पर ये कैसे हुआ होगा डॉक्टर?
अगर मेरा अंदाज पूछें तो उनका बीपी लो हो गया था, उन्हें चक्कर आ गया था और वो गिर गई थी।
ओह
अभी तक उन्हें होश नहीं आया है। हमें सलाइन लगानी पड़ेगी। उसके लिए पेशेंट को सही जगह पे सुलाना पड़ेगा।
अच्छा,
तो ठीक है, मेरे रूम में चलते हैं।
ठीक है।
क्या हो रहा है इस घर पर? तुम्हारा ध्यान है कि नहीं?
ये सही है। हाँ, अब आप भी मुझे ही बातें सुनाइए।
ये लड़की नाइट कॉलेज में पढ़ने जाती, इस बात की खबर मुझे क्यों नहीं थी?
सुनिए, आपने ही उस दिन मुझसे कहा था ना कि घर की छोटी मोटी बातें आपको बताकर आपको परेशान ना करूं,
छोटी बात है ये, छोटी बात है। आज खाने में क्या बना है ये बात छोटी हो सकती है, लेकिन देवीदास की लड़की रात को घर से बाहर जाती है, क्या ये छोटी बात है? क्या ये मैं सह लूंगा? तुमने ये सब कैसे बर्दाश्त कर लिया? तुम्हें उसे फौरन घर भेज देना चाहिए था।
इसलिए तो मैंने उसे डांटा और ये हमारे ही घर के सामने आकर गिर गई। इसमें मेरी क्या गलती है?
हाँ, ये सवाल जरूर उठेगा। सभी चीजों को बुरी तरह उलझा के रखा हुआ है। वो तो डॉक्टर आ गया था इसलिए मैं कुछ बोल नहीं पाया।
अच्छा होगा जो हमें इसकी बीमारी का पता चल जाएगा। इसी बहाने हम इसे नौकरी से निकाल तो सकते हैं, और फिर इसकी जगह इसकी बहन को रख लेंगे और manju से कहेंगे कि अब तो वापस यहाँ मत आना।
ये सब करना तुम्हें आसान लगता है क्या? बंद मुट्ठी लाख की।
मतलब?
मतलब ये कि जब वो बाहर जाएगी तो ये बात 2 से 4 को पता लगेगी और वो 4 लोग वहां 8 लोगों को बताने के लिए बैठे होंगे। ये बात दबा के रखने के लिए उसे अभी काम पर रखो, अनायता के लिए, समझे? काम भी ज्यादा मत करवाना, जितनी दूरी बना सकते हो उतनी बना के रखना।
इस बीच थोड़ा सोचने का मौका मिल जाएगा कि क्या करना है।
ठीक है, पर उसका वो नाइट कॉलेज?
बंद, एकदम बंद। गेट पर से कूद कर आने के लिए यह क्या कोई उसने जू समझ रखा है? कह देना पढ़ने के लिए नहीं बल्कि नौकरी के लिए यहां आई थी, और अगर नौकरी करनी है तो फिर पढ़ाई बंद करनी पड़ेगी। और सर पर लटकती तलवार का क्या? देवीदास की लड़की रात भर shaunak के रूम में रुकने वाली है, इस बारे में कुछ सोचा है तुमने?
इस बारे में तो मैंने सोचा ही नहीं।
तो सोचो।
हेलो सुमन।
अरे manju आराम से, धीमे,
हाँ माँ।
ये लो पीछे तकिया। तुम्हें बहुत जल्दी है क्या कहीं जाने की?
मैं आपके कमरे में कैसे आई? मैं तो नीचे थी।
अच्छा है, कम से कम वो तो याद आ रहा है। तुम नीचे गिर गई थी, तुम्हारे सर पर बहुत गहरी चोट लगी है। बीपी लो हो चुका था इसलिए चक्कर आ गई, ऐसा डॉक्टर ने कहा था। मुझे यह बताओ, तुम घर के बाहर क्या कर रही थी? उपोषण या सत्याग्रह? अच्छा वो सब जाने दो, अभी तुम आराम करो। कल हम दोनों एक साथ उपोषण पर बैठेंगे, बढ़िया से खा पी कर।
कुछ चाहिए तुम्हें? पानी चाहिए या भूख लगी है तुम्हें? अरे हाँ, तुम्हें सॉलिड फूड देना है या नहीं ये तो मैं डॉक्टर से पूछना ही भूल गया। रुको मैं फोन करता हूं उसे।
नहीं सर,
मुझे जाना है सर।
इसको निकाल देंगे?
तुम वॉशरूम जाना चाहती हो? चलो।
नहीं सर, मैं खुद चली जाऊंगी।
manju, मैं तुम्हारी कोई बात नहीं सुनना चाहता। और तुम भला किसी से क्यों डर रही हो? मैं हूं ना तुम्हारे साथ। चलो। आओ आराम से, हाथ दो। आराम से चलो, आराम से। हाँ
अरे कहाँ थी तुम सुमन? हाँ, इतने सालों से देशमुख परिवार में काम कर रही हो, फिर भी manju पर नजर नहीं रख सकी। अब सिर नीचे झुकाकर क्या फायदा है? तुम लोगों को इतना टोकना पड़े ऐसी नौबत ही क्यों आती है? हमारे बंगले के सामने आकर वो गिर गई थी, सिर पर चोट लगी है, सिर से खून आ रहा था। वो तो अच्छा हुआ कि shaunak ने उसे समय पर देख लिया, वरना एक लड़की देशमुख के घर के सामने चक्कर खाकर गिर गई, इस बात को घर से बाहर जाने में टाइम नहीं लगता। हर्षवर्धन तो बहुत गुस्से में है,
अब कहाँ है manju?
shaunak के कमरे में है। क्या करते हम? तुम लोगों में से तो कोई वहां तब था नहीं। shaunak ने ही डॉक्टर को यहां बुलाया। डॉक्टर के कहने पर उसे सलाइन भी चढ़ाई है। वैसे तो मुझे उसकी कोई फिक्र नहीं है, लेकिन इस बात की फिक्र है कि shaunak के कमरे से उसे मैं बाहर कैसे निकालूं। जैसा दिख रहा है ना वैसा नहीं है सुमन, तुम समझ रही हो ना?
मैं अभी उसे अपने क्वार्टर में ले जाती हूँ।
नहीं नहीं नहीं, वरना सब कहेंगे कि हम लोगों में इंसानियत ही नहीं है।
मैं रखूंगी ख्याल।
गलतफहमी होने में टाइम नहीं लगता, पर अब पूरा टाइम उस पर नजर रखनी ही होगी। सुमन, मैं क्या बोल रही हूं तुम समझ रही हो ना?
हाँ मैडम। नहीं, कोई देखे उससे पहले ही मैं उसे क्वार्टर में ले जाऊंगी।
ठीक है, जरा रुको। वो जहां गिरी थी पहले जाकर वो जगह साफ कर दो और फिर shaunak के कमरे में जाना। जाओ।
हाँ।
ये तो manju का मोबाइल है।
अभी तुम अच्छे से आराम करो, किसी से भी डरने की जरूरत नहीं है, मैं हूं यहां पर। कोई भी तुम्हें कुछ भी नहीं बोलेगा, ओके? सो जाओ, अच्छे से आराम करो। हाँ आराम से बैठ जाओ। हाँ रखो पैर ऊपर रखो। हाँ यहाँ पीछे आराम से बैठ जाओ। हाँ गुड। अपना हाथ दो। हाँ कुछ नहीं कुछ नहीं।
माँ, सर मुझे अब जाने दीजिए ना, अब मैं चल सकती हूँ, मैं अपने कमरे में चली जाऊंगी।
हाँ मैं जानता हूं तुम कितना अच्छे से चल सकती हो। पूना मैराथन की तुम्हारी अच्छे से तैयारी हो गई है। देखो manju, तुम्हें डिस्कम्फर्ट करने का कोई ऑब्जेक्टिव नहीं है मेरा। अरे मुझे डॉक्टर ने वैसा कहा है, तुम्हें कंप्लीट बेड रेस्ट करने के लिए कहा है। सो आराम करो। तुम्हें यही चिंता सता रही होगी ना कि अब ये सारे एहसान मैं कैसे चुकाऊं। <laughs> मैं बताता हूं कैसे चुकाने हैं। मेरे पास ना एक आइडिया है। क्यों ना हम TTMM करें? T से तुम्हारा, M से मेरा। तुमने अपनी जान पर खेल कर एक बार मुझे बचाया था और अब मैं अपनी जान खतरे में डाल लेता हूं। हो गई बराबरी। हाँ बस मुझे बचाने के लिए टाइम पर आ जाना। हाँ
अब सर थोड़ा पानी चाहिए था।
ठीक है, देता हूं।
आराम से।
Manju.
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.